हाँ जी, सबको नमस्ते। ashtami की सबको बहुत बहुत बधाई हो। भाई ये जो kanya pujan की थाली है ना, इससे हमारी बहुत सारी यादें जुड़ी हुई हैं। जब हम बचपन में हमारी सारी सहेलियों के साथ पूरे मोहल्ले का जब चक्कर काटते थे ना, बहुत मज़ा आता था। वो दिन जब आज याद आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। बिल्कुल जो बचपन की यादें हैं ना, एकदम ताज़ा हो जाती हैं। तो देखो जब छोटे थे ना, तब लगता था अरे कितना खाएंगे कितना खाएंगे, लेकिन आज ऐसा लगता है कि बस कोई फिर से वो वाले दिन हमें दे दे। तो भाई जब हम छोटे थे तो हमारे स्कूल की कभी छुट्टी होती थी कभी नहीं होती थी। तो हम हमारी मम्मी से कहते थे मम्मी अब हम स्कूल नहीं जाएंगे कल, क्योंकि हमें कन्या खाना खाने जाना है। तो बहुत मज़ा आता था। फिर उसके बाद जब हम बड़े हो गए तो फिर हमारी पिंकी हमारी पिंकी पर उसके पहले देखो जब हमारी शादी हुई तो तुम्हारे जो अंकल हैं उनके घर के सारे नियम अलग थे बेटा। हमारे घर में तो खीर पूरी बनता था, इनके घर में जो हलवा काला चना और पूरी बनते थे। भाई हमने भी फिर उसको अपनाया। और उसके बाद देखो बेटा जब हमारी पिंकी थी छोटी तो पिंकी के लिए ऐसे थाली आ जाया करती थी। अब हमारे घर में हमारा छोटा सा मुन्ना है, मुन्ना हमारा पोता, तो फिर अब जो मुन्ना के लिए हमारी फ्रेंड थाली देकर गई थी तो हमने सोचा भाई जब बचपन की यादें हमारी ताज़ा हो ही गई हैं तो आप सबके साथ भी हम शेयर कर दें। आप भी अपने बचपन की सारी बातें हमारे साथ शेयर करो कि जब kanya pujan होता था तो क्या खाते थे, कैसा रहता था। हमें तो सबसे ज़्यादा खुशी होती थी कि हमें गिफ्ट कहाँ मिलेगा। उस समय तो बेटा एक आना दो आना भी मिल जाता था ना, बहुत खुशी होती थी। चॉकलेट लेकर आते थे शाम को। तुम कमेंट ज़रूर करना।